हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको आगे बेल्ट और पीछे इलास्टिक वाली पैंट की कटिंग और उसकी स्टिचिंग दिखाऊंगा। एंड में दोस्तों इसको प्रेस करके भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप इसकी प्रेस कर सकते हैं और इसकी लुक दोस्तों आप देखेंगे तो बिल्कुल एक पैंट की तरह होगी प्रॉपर, सिर्फ उसके अंदर पॉकेट और जिप को हम नहीं लगाएंगे। तो इसकी कटिंग किस तरीके से होगी उससे पहले हम आपको नाप बता देते हैं। तो दोस्तों हमारा नाप कुछ इस तरीके से है। लंबाई होगी थर्टी फाइव इंच, मोरी जिसको हम बॉटम भी कहते हैं वो है बारह इंच, ठीक है, थाई सत्ताईस इंच, कमर चौंतीस इंच। तो लंबाई पैंतीस इंच में दोस्तों मैंने इसमें कम अर्ज वाला जो कपड़ा है वो लिया है। आपको अभी बता देता हूँ कपड़ा दो मीटर, और मैं कपड़ा खोल के भी दिखाता हूँ। सबसे पहले तो आप देखिए किनारी वाला हिस्सा होता है ये, इसको मैं नाप के दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों पैंतीस इंच का अर्ज है और पैंतीस इंच के अर्ज में ये हमारा डबल में कपड़ा है। देखिए ये डबल में कपड़ा है, इसको मैं आपको नाप के दिखा देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों साढ़े उनतालीस उनतालीस इंच का एक मीटर होता है और डबल में कपड़ा, ये दो मीटर लिया है और दो मीटर में आराम से पैंट कट के बन जाएगी। अब देखिए इसके लिए हमें करना क्या है, प्लेन कपड़ा है तो इसमें सीधा उल्टा तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन कई प्लेन कपड़ों में जो है शाइनिंग होती है, तो ये आप उल्टा सीधा चेक कर लें और सीधे कपड़े को हमेशा अंदर की तरफ करेंगे, ऊपर की साइड आपका आएगा नॉर्मल कपड़ा। अब इसको मैं देखिए इस तरीके से पकड़ रहा हूँ किनारे से, और पकड़ने के बाद इसको ना अच्छी तरीके से एक बराबर सेट करना है, किसी तरीके की झोल नहीं होनी चाहिए और किनारे को खींच के रखना है दोनों ऐसे करके। जब खींच के रखेंगे तो आपको काउंटर पे बिछाने में आसानी रहेगी और बिल्कुल एकदम साफ़ सुथरा कपड़ा देखिए काउंटर पे सेट हो जाएगा एक ही बारी में। अब दोस्तों मैं इस पर हल्की सी दोस्तों प्रेस लगाऊंगा जिससे कि एक कपड़े में फिनिशिंग आ जाए, हल्की फुल्की झोल हो वो ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके से मैंने प्रेस कर ली। प्रेस करने के बाद इसको मैं सामने रखूँगा। सबसे पहले ऊपर की साइड में दोस्तों मैं इस तरीके से निशान लगाऊंगा। ये निशान हम लगाते हैं जो भी आड़ा तिरछा कपड़ा होता है उसे हटाने के लिए। उसके बाद अपनी सेफट्टी लेनी है, इसको हम इस तरीके से रखेंगे और इस तरीके से दोस्तों निशान लगा देंगे। ये निशान हमें देना होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें इंची टेप इस तरीके से रखना है, एक इंच उठा के। वो हमें इसलिए रखना है क्योंकि हम इसमें लास्टिक और बेल्ट लगाएंगे बड़मा, जिससे कि वो आपकी लंबाई एडजस्ट हो जाएगी। तो एक इंच ऐसे रखने के बाद लंबाई दोस्तों सबसे पहले थर्टी फाइव इंच है, तो इंची टेप को ऐसे लेके आना है और थर्टी फाइव इंच पे दोस्तों निशान लगा देना है। ये निशान लगाने के बाद इस निशान को हम करेंगे सीधा, किस तरीके से होगा वो आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से हमें निशान को सीधा करना है। उसके बाद यहाँ पे हमें तकरीबन साढ़े तीन इंच इस तरीके से हम लगाएंगे निशान। ये हम नीचे के फोल्ड के लिए दे रहे हैं, तो हम यहाँ पर इस तरीके से इस निशान को सीधा कर लेंगे। इस निशान पे हमें कटिंग करना है। अब ये दो निशान लगा दिए। अब एक निशान दोस्तों यहाँ पर आएगा आपका आसन का, जो कि इसके अंदर दोस्तों आप आसन रख लेंगे ग्यारह इंच, और यहाँ पर भी हम इंची टेप को एक इंच ऊपर रखना है ऐसे, और यहाँ पर भी ग्यारह इंच रख देंगे। तो दोस्तों इंची टेप को एक इंच ऊपर रखने के बाद ही ग्यारह ग्यारह पे हमने दोनों निशान लगाए हैं। ये थाई सत्ताईस के हिसाब से लगाए हैं, क्योंकि मैं आसन का जो फार्मूला होता है ना वो थाई के अकॉर्डिंग निकालता हूँ। और अगर आपको ये चीज़ सीखनी हो डिटेल में कि किस तरीके से जो है आप ये फार्मूला निकालते हैं, तो दोस्तों आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन पे दोस्तों एक नंबर है, उस पर आप टेलीग्राम करके सारी जानकारी ले सकते हो। तो देखिए दोस्तों अब मैं इसको निशान को इस तरीके से सीधा कर लेता हूँ। सीधा करने के बाद सबसे पहले थाई सत्ताईस इंच है, तो दोस्तों सत्ताईस हमारी ये थाई हो गई, ठीक है। इसका जो हाफ होगा वो होगा आपका साढ़े तेरह इंच, ठीक है। अगर आपको निकालना ना आता हो तो इंची टेप की मदद से इसको इस तरीके से मिला लें सत्ताईस से, और ये देखिए साढ़े तेरह आपका इस तरीके से आ जाएगा। तो आपको इस निशान से साढ़े तेरह रखना और इस तरीके से रख के यहाँ पे निशान लगा देना है। अब दोस्तों साढ़े तेरह का जो हाफ होगा वो होगा आपका साढ़े तेरह का पौने सात इंच, पौने सात पे आपको निशान लगा देना है। अगर ये मेजरमेंट भी निकालना ना आता हो तो इंची टेप को आपको ऐसे फोल्ड कर लेना है निशान पे, ऑटोमेटिक दोस्तों आपका यहाँ पे निशान देखिए मिल जाएगा। तो ये आपका पौने सात पे निशान हो गया। अब आपको क्या करना होगा, इस निशान से इंची टेप को नापना है इस किनारे को, जो कि आपकी आ रही है साढ़े सात इंच एक सूत। आपको इसी तरीके से ऊपर भी मिला के एक निशान लगाना है और इसी तरीके से दोस्तों आपको एक बार चेक कर लेना, साढ़े सात एक सूत, यहाँ पर भी साढ़े सात इंच एक सूत, यहाँ पर भी इसी तरीके से लगेंगे। दोस्तों ये क्या होता है, अगर आप ये निशान नहीं लगाएंगे ना, यहाँ पे हम क्रीज की अपनी एक लाइन बनाते हैं। ज़्यादातर एक शिकायत आती है कि पैंट अक्सर घूम जाती है या प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसी वजह से होती है। आप कभी भी इस तरीके से निशान लगाएंगे तो आपकी क्रीज बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और इस निशान को देखिए मैं इस तरीके से दोस्तों मिलाऊंगा और मिलाने के बाद यहाँ पे देखिए हमारा पूरी अच्छी तरीके से निशान हो चुका। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए बॉटम, जिसे हम मोरी भी कहते हैं, मोरी बारह इंच है, बारह का आधा दोस्तों हो गया छः इंच, छः का आधा हो गया तीन, तीन इंच आपको हाफ में ऐसे रखना है और इस तरीके से निशान लगाना है। एक निशान बारह का आधा छः पे निशान इस तरीके से लगाना है। अब ये दो निशान लगने के बाद आपको अपनी सेफ पट्टी लेनी है। इधर वाले नीचे वाले निशान पे देखिए ऐसे सीधा ना करके हल्का सा इस तरफ लेफ्ट हैंड की तरफ कर लेंगे तिरछा, हल्का सा मामूली बिल्कुल, और इधर वाले को थोड़ा ज़्यादा तिरछा करेंगे और इस तरीके से निशान लगा देंगे। अब हमें अपनी सेफ पट्टी लेनी है। सेफ पट्टी का जो चौड़े वाला हिस्सा होगा इसको ऊपर वाले निशान पे लेके नीचे वाले निशान पे मिलाना है और इस तरीके से निशान लगा देना है। फिर इसको हम ऐसे घुमाएंगे और तकरीबन एक आध इंच नीचे से इसको इस तरीके से रख के नीचे वाले निशान से मिलाना है और इसको इस तरीके से निशान लगा देना है। इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना, पहले हमने सेफ पट्टी को ऐसे रखा था, फिर हमने इसको ऐसे घुमाया है, ठीक है। आप चाहे तो इसको इस तरीके से भी रख के निशान लगा सकते हैं, लुक उसकी वही आएगी। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए हमने जो दो निशान लगा दिए, अब यहाँ पे हमें लगाना कमर का निशान, क्योंकि हमारे तीन निशान हो गए, लंबाई, मोरी, थाई, सबका मेजरमेंट कर दिया। अब करना कमर का, कमर है चौंतीस इंच। तो दोस्तों देखिए किस तरीके से कमर को आप निकालेंगे। चौंतीस कमर है तो चौंतीस का आधा दोस्तों हो गया आपका सत्रह इंच, ठीक है। और सत्रह इंच आपके आगे की बेल्ट होगी तैयार। ये भी आपको मैं समझा देता हूँ, ध्यान से देखें।
इसको दो जगह भाग करना है, भाग दो जगह, ये आपका हो गया सत्रह इंच। दोस्तों सत्रह इंच आपकी आगे की बेल्ट होगी तैयार। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सत्रह इंच आगे की बेल्ट होगी। सत्रह में से माइनस करने तीन इंच, बचा चौदह। चौदह इंच के दोस्तों आपको लास्टिक तैयार डालनी है, आपकी कमर बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगी। ये आपका फार्मूला है, मैंने आपको यहाँ समझा दिया। फिर भी दिक्कत हो तो वीडियो को पीछे करके दोबारा से समझ लें। कमर का भाग करने के बाद किस तरीके से मैंने बताया, आप इजी समझ जाएंगे। अब यहाँ पर सत्रह इंच है, सत्रह इंच का हाफ करना जो कि होगा साढ़े आठ इंच, क्योंकि हमारा फ्रंट में डबल पल्ले है ना, यहाँ पे देखिए, तो साढ़े आठ आपको इस निशान पे ऐसे रख के यहाँ पे निशान लगा देना है। दोस्तों ये निशान लगाने के बाद अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर तकरीबन ढाई इंच इस तरीके से एक्स्ट्रा रख के यहाँ निशान लगाऊंगा। ये निशान लगा के अब इस पर्ची को मैं हटा देता हूँ, क्योंकि सारे निशान दोस्तों हमारे तकरीबन लग चुके हैं। अब इसको यहाँ से हम डेढ़ इंच ऐसे कम करके एक निशान लगाएंगे। कभी कभी एक इंच भी होता है, ज़रूरी नहीं है कि आप डेढ़ ही करो, वो एक अंदाज़ा होता है, ठीक है। तो हम इसको इस तरीके से ऐसे निशान लगा देंगे और यहाँ पे एक दे देंगे, जैसे आलमोल कमीज़ का निशान लगाते हैं ना, सेम ऐसे ही करके यहाँ पर सेव दे देंगे। तो आपकी ये सेफ हो गई। अब यहाँ पर हमें जो ढाई इंच एक्स्ट्रा लिया वो कहाँ पे जाएगा, तो वो जाएगा आपकी प्लेट में। तो देखिए यहाँ पर हमें पौना इंच ऐसे रखना है लाइन पे, और इस पौना इंच का जो डबल होगा वो होगा डेढ़ इंच। इस तरीके से निशान लगा लें। इसको लंबाई में साढ़े चार पे निशान लगा लें। और ये दोस्तों जो मैं निशान लगाने जा रहा हूँ ये है हमारी प्लेट का निशान। प्लेट किस तरीके से डलेगी तो आपको अभी इसी में स्टिचिंग भी दिखाऊंगा मैं, वो आप एक ही बार में देख के समझ जाएंगे। अब दोस्तों मैं करूँगा इसकी कटिंग। कटिंग के लिए सबसे पहले हम इसको सीधा कटिंग करेंगे, फिर उसके बाद दोस्तों इसको इस तरीके से कटिंग करेंगे इसी निशान पर। कटिंग करते हुए दोस्तों यहाँ पे हम मिला देंगे। फिर ये वाले निशान से हमें नीचे तक दोस्तों कटिंग करनी है। ये देखिए मैंने यहाँ तक कटिंग कर ली। अब दोस्तों यहाँ पर हमें इस निशान से ऐसे कटिंग करनी है सीधा, और अब यहाँ से हम कैंची से तिरछे में भी कटिंग कर लेंगे। और कटिंग करने के बाद एक कट हम लगाएंगे यहाँ पर, उसके बाद एक कट हमारा यहाँ पर आएगा, एक कट यहाँ पर, एक कट यहाँ पर। ये दोस्तों कट हो गए तीन हमारे। यहाँ पे कैंची की मदद से ऐसे निशान बनाएंगे, दूसरी तरफ भी हमारा निशान उठ जाएगा प्लेट डालने का, तो ये आपको नज़र नहीं आएगा, मैंने यहाँ निशान लगा दिया, ठीक है। अब इसको देखिए मैं ऐसे फोल्ड करूँगा, इसको हटा दूंगा। अब ये वाला जो हिस्सा है दोस्तों इसको हमें ऐसे लेना है और इस तरीके से घुमाना है, यानी बंद वाली साइड अब आपकी हमारी तरफ आएगी, पहले ओपन वाली साइड थी, तो इसको बिल्कुल इक्वल मिला के, इसको इक्वल मिलाने के बाद हम रखेंगे ऐसे। ये देखिए हमने इसको इक्वल मिला के ऐसे रख लिया। पूरा अच्छी तरीके कपड़े को सेट करेंगे, किसी भी तरीके की झोल नहीं होनी चाहिए। मैं आपको पूरा इसलिए दिखा रहा हूँ जिससे कि आप पैंट एक ही बार में कटिंग करना सीख सकें। अब देखिए मैंने हाथ लगा के एकदम सेट कर दिया। अब दोस्तों मैं थोड़ी लगाऊंगा इस पर प्रेस, जो भी ये झोल वगैरह है, कपड़ा उठ रहा है, ये आराम से फिनिशिंग से बैठ जाए। तो देखिए यहाँ पे मैंने प्रेस लगाई और जहाँ जहाँ प्रेस लगाई वहाँ पे कपड़ा देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से फिनिशिंग हो चुका है।
मैं, मेरी आदत है मैं प्रेस करके ही जो है कटिंग करता हूँ और टेलर ज़्यादातर प्रेस करके ही कटिंग करते हैं। और अब इसको देखिए दोस्तों, किनारे वाला हिस्सा हमने यहाँ का भी काटा नहीं है, तो इसको बिल्कुल एक बराबर मिला के, ठीक है, किनारे से आपको इस तरीके से मिला के रख देना है। ये हमने मिला लिया। मिलाने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर एक निशान आपको लगाना है इस तरीके से सीधा, और जो निशान आपका ये साइज़ वाला था आप यहाँ से एक निशान लगा के फुट्टे को ऐसे रखेंगे और बिल्कुल सीधा निशान लगा देंगे। फिर दोस्तों ये आपका फ्रंट वाला हिस्सा है, इधर एक निशान आपको सीधा ऐसे लेके अंदाजे से यहाँ पे बैक पल्ले को तकरीबन ढाई इंच इस तरीके से निशान लगाना है। और ये वाला जो निशान है दोस्तों, जहाँ से कमर नापी थी, इसको हम तिरछे में फुट्टा रख के इस तरीके से निशान लगा देंगे। तो ये निशान लग गया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें डेढ़ इंच का ऐसे निशान लगाना है और यहाँ से ऊपर से अब सेप देनी है और ये सेप हमारी आधा इंच तक आगे जाएगी और यहाँ पे जाके मिलेगी आधा इंच तक, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे मिला लेते हैं। इस तरीके से आपका यहाँ पूरा निशान लग गया। अब आते हैं दोस्तों नीचे की तरफ। नीचे की तरफ में हमें इस निशान पे आगे तक सीधा करना है और नीचे वाले निशान पे भी दोस्तों इसी तरीके से सीधा निशान लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पे डेढ़ इंच का जैसे हमने ऊपर निशान लगाया था डेढ़ इंच का, यहाँ पर भी हमें डेढ़ इंच लगाना है, तिरछे में भी हमें डेढ़ इंच लगाना है। और इसको हम सीधे फुट्टे की मदद से इस तरीके से सीधा कर लेंगे। और बाकी को दोस्तों ये सेफ पट्टी हमारी, इसको हमें ऐसे करके नीचे वाले निशान से मिलाना है और इस तरीके से निशान लगा देना है। जैसे हमने यहाँ पे निशान लगाया था सेम यहाँ पे निशान लगाना है। अब दोस्तों करेंगे इसकी कटिंग। कटिंग करने के लिए सबसे पहले ऊपर का हम इस तरीके से कटिंग कर लेंगे सीधा। फिर दोस्तों इसको करेंगे इस तरीके से कटिंग और यहाँ पे लाके मिला देंगे। अब दोस्तों इसको निशान से थोड़ा आधा इंच एक्स्ट्रा लेके कटिंग करना है, जैसे मैं कटिंग कर रहा हूँ, और बिल्कुल नीचे तक इसी तरीके से दोस्तों आपको कटिंग करते हुए आना है और यहाँ से भी हमें तिरछे में कटिंग कर देना है। इसको हम कर लेंगे यहाँ पे कट। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा इतना कपड़ा बच चुका, इसको मैं हटा देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर मैं इस तरीके से यहाँ पर कटिंग करता हूँ दोस्तों, और निशान पे ही हमें कटिंग करना है ये वाला हिस्सा, और फिर इसको नीचे तक ऐसे लाके देखिए दोस्तों यहाँ पे हल्का फुल्का जो कपड़ा है आप इसको कटिंग करके यहाँ पे सेट कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे कटिंग करके सेट कर लिया और इधर हमें लगा देना कट। तो दोस्तों इस तरीके से जो है हमारे यहाँ पे ये कटिंग हो जाती है। आप देखिए हमारी pant cutting होगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसे आप स्टिचिंग कैसे करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने कटिंग इसको कर दिया। अब मैं सबसे पहले आपको इसको हटा देता हूँ और आपको जो चीज़ बता रहा हूँ उसे आप समझें। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि आगे की बेल्ट सत्रह इंच की तैयार रहेगी। तो दोस्तों जितनी चौड़ी आप लास्टिक लगाओगे उतनी चौड़ी आपको बेल्ट लेनी है। मैं सवा इंच चौड़ी लास्टिक लगा रहा हूँ, सवा इंच चौड़ी बेल्ट है हमारी, देख सकते हैं हम। और इसकी जो लंबाई ली है मैंने वो दोस्तों तकरीबन साढ़े उन्नीस ली है, क्योंकि हमें सत्रह तैयार रखनी है तो थोड़ी एक्स्ट्रा ही आपको लेनी है दो इंच के आसपास। उसके बाद अब दोस्तों यहाँ पे लेना है हमें कपड़ा, ठीक है। तो ये जो हमारी कटिंग में कपड़ा बचा था हमें ये कपड़ा देखना है और इसमें से हम जो है कपड़ा निकालेंगे लास्टिक के लिए और बेल्ट के लिए। तो दोस्तों ये हमारा कपड़ा है, तो कपड़े को हम कुछ इस तरीके से हमारा कपड़ा होगा, हम इसको नापेंगे और आपको ये पेस्टिंग करके पहले दिखाएंगे। तो ये देखिए अंदाजे से दोस्तों हमारा ये आ गया। नाप लेने के बाद इसको हम ऐसे कटिंग करेंगे, इसको हटा देते हैं। इधर का दोस्तों लास्टिक के लिए रहेगा, तो इसको हम इस तरीके से डबल में फोल्ड करेंगे। देखिए डबल में फोल्ड है हमारा ये, ठीक है। इसको हम तकरीबन दो इंच एक्स्ट्रा करके, ये दो इंच हमारा रहेगा, इसको हम दो इंच की पट्टी कटिंग कर लेंगे। सिर्फ इतना ही खर्चा आपको निकाल लेना है मशीन में बैठने से पहले। बार बार जो है आपको ये उठना नहीं पड़ेगा कटिंग के लिए। तो मैंने मेरा नीचे का कपड़ा रह गया था, मैं इसे कटिंग करके हटा लेता हूँ। अब दोस्तों ये जो कपड़ा है हमारा, ये टोटल में ओपन करने का हो जाएगा चार इंच। इसको दोस्तों हम हल्की हल्की सी प्रेस लगा लेंगे और साफ़ कर लेंगे कपड़े को, जो भी झोल वगैरह है वो निकल जाएगा। तो दोस्तों ये तो होगा हमारा लास्टिक के लिए, इसको मैं अलग रख देता हूँ। अब जो हमने कटिंग करा था बेल्ट के लिए, ठीक है, तो इस वाले को हम सबसे पहले इसको ऐसे रखेंगे। ऐसे रखने के बाद यहाँ पर हमें अपने बेल्ट वाले जो जो बेल्ट का था पट्टी, उसको रखेंगे इस तरीके से और इसे दोस्तों चिपकाएंगे। तो प्रेस की मदद से हमें इसको चिपकाना अच्छी तरीके से, जिससे कि अच्छी तरीके से चिपक जाए दोस्तों। और कपड़े को भी साफ़ कर लेना, नीचे वाला कपड़े आपको झोल दिखता होगा, इसको भी हम साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, जब आप चिपकाओगे तो हल्का हल्का, मैं तो हाथ रखता हूँ, आप फुट्टा वगैरह ले लें, क्योंकि ये हिस्सा थोड़ा गर्म हो जाता है ज़्यादा और आपका हाथ जो जल सकता है। तो मेरी एक आदत बन चुकी है, मैं इसी तरीके से कर लेता हूँ, ठीक है, ये चीज़ का ध्यान रखें। अब यहाँ से हमें आधा आधा इंच इस तरीके से इतना इतना कटिंग करना है, ठीक है। कटिंग करने के बाद इतने हिस्से को हम ऐसे फोल्ड करेंगे, ठीक है। ये वाले हिस्से को ऐसे बराबर से फोल्ड करना है, नीचे वाले हिस्से को ऐसे खींचते जाना है, ठीक है, और इसको ऐसे प्रेस लगाना है, जिससे कि एक फिनिशिंग से दोस्तों ये आपका जो है, इसे हम तोड़ना कहते हैं, प्रेस से तोड़ना। तो बेल्ट को हम अच्छी तरीके से तोड़ लेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर इसको इस तरीके से तोड़ के बिल्कुल उसी के बराबर नीचे का कपड़ा हमने कटिंग कर लिया। कपड़ा कटिंग करने के बाद इसको मैं अलग रखता हूँ और अब आपको बताता हूँ इसकी सिलाई कि किस तरीके से आप इसकी सिलाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, ये हमारा बैक वाला पल्ला है। हमें अपने बैक वाले पल्ले पे ये आसन का हिस्सा है, इसको हमें ऐसे ऐसे आधा इंच का निशान जो मैं लगा रहा हूँ, इस पर हमें लगानी सिलाई। तो आप सबसे पहले इस पर सिलाई लगा लें दो, जिससे कि ये पक्का हो जाएगा। और सेम सिलाई दोस्तों आपको फ्रंट के वाले आसन पे भी लगानी होगी, इसी तरीके से उतने ही मार्जिन से जो कि मैं निशान लगा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों मशीन पे चलते हैं और आपके बनाने का तरीका बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये बैक वाला हमारा आसन है, यहाँ पे हमें सिलाई कैसे लगानी है। तो ऊपर से भी स्टार्ट कर सकते हैं, मैं नीचे से स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैंने यहाँ निशान लगा के आपको दिखाए थे। तो देखिए हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आधा इंच के मार्जिन से दोस्तों आपको इक्वल करते हुए जाना है और सिलाई लगाते हुए जाना है।
और दोस्तों इस तरीके से उतार देना है। अब दोस्तों सेम इसी के ऊपर आप पक्का करते हुए एक सिलाई और लगा दें, जिससे कि मजबूती आ जाएगी और सेम सिलाई आपको फ्रंट वाले आसन पे भी लगानी है। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ सेम सिलाई लगा ली फ्रंट वाले हिस्से पे भी। अब हम इसको ऐसे ओपन करेंगे और जो निशान लगाया था प्लेट के लिए, तो दोस्तों हमने यहाँ पे देखिए ढाई इंच एक्स्ट्रा जो एक्स्ट्रा लिया था वो आपको मैं अब समझा देता हूँ, कटिंग में नहीं समझा पाया। दोस्तों डेढ़ इंच तो हमारा हो जाएगा यहाँ पे ख़त्म प्लेट के अंदर, ठीक है। ढाई इंच हमने एक्स्ट्रा लिया था और आधा इंच हमारा यहाँ पे चला गया सिलाई में, टोटल बचा आधा इंच, आधा इंच हमारा यहाँ चला जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा यहाँ पे जो कमर बिल्कुल तैयार आ जाएगी, जो कि होगी सत्रह इंच। अब इसको हम सेंटर वाली प्लेट से ऐसे पकड़ेंगे और दोनों प्लेटें दोस्तों मिलके जब आएंगी ये, तो यहाँ पे हमें लगानी सिलाई, और सिलाई लगाते हुए दोस्तों यहाँ पे हमें उतार देनी है। तो इसी तरीके से हमारी ये वाली प्लेट भी डलेगी। देखिए मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे हमें लेना है, ऐसे सिलाई लगानी है, इस तरीके से हमें मिलाना है और यहाँ पे उतार देना है। तो दोस्तों ये हमारी देखिए फ्रंट में प्लेटें डल चुकी हैं इस तरीके से, ठीक है। ये फ्रंट में आपको ऐसे दिखेगा सीधी तरफ से। अब दोस्तों लेनी हमें अपनी बेल्ट जो हमने चिपकाया था पेस्टिंग, तो जो चिपकी हुई पेस्टिंग है हमारी उस साइड में हमें इसको ऐसे फोल्ड करना है, आधा इंच का जो कपड़ा छोड़ा था, तो यहाँ पे लगाएंगे हम लपकी सिलाई। इस तरीके से फोल्ड करते रहें पेस्टिंग के बराबर, और इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए किनारे पे सिलाई लगाएंगे। दोस्तों सिलाई लगाने के बाद जो है हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इसको इस तरीके से फोल्ड रखना है ऐसे, देखिए ऐसे रखने के बाद ये वाला जो हिस्सा है दोस्तों सीधी साइड से आपको ऐसे रखना है। अब इसको ऐसे ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद इस साइड से हमें इसको इस तरीके से मिलाना है और पेस्टिंग वाला हिस्सा आपका नीचे की तरफ रहेगा और यहाँ पे हम लगाएंगे आधा इंच के मार्जिन से सिलाई, जितना हमने कपड़ा छोड़ा था उतना। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे और ये जो प्लेट है इस प्लेट को आप आसन की तरफ कर सकते हो इस तरीके से, देखिए। और इधर वाली प्लेट को आप दूसरी तरफ कर दो आगे की तरफ, और इसी तरीके से दोस्तों देखिए सिलाई लगाते हुए आएंगे हम और यहाँ पे इसको उतार देंगे। अब उतारने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप इसको हल्का नाखून लगा लें ऐसे पूरी उस पर जहाँ पे हमने सिलाई लगाई, जिससे क्या होगा कपड़ा हमारा बैठ जाएगा। तो हल्का हल्का नाखून लगा के अब ये जो हिस्सा है इसको हमें ऐसे कर देना है और इसके ऊपर लगानी दोस्तों सिलाई यहाँ पर, जिससे क्या होगा ये हिस्सा आपका पक्का और मजबूती से बंद हो जाएगा।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ सिलाई लगा दी, ये हिस्सा बंद हो गया। अब ऊपर की साइड में दोस्तों हमें किनारे पे ऐसे सिलाई लगानी है, पूरी लब की सिलाई कहते हैं इसको हम, और यहाँ पे उतार देना है। अब दोस्तों जितना भी कपड़ा है फालतू हम इसे कटिंग कर लेंगे बेल्ट के उसको, और इसको भी हम कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों फ्रंट वाला हिस्सा तो हमारा बेल्ट लग के हो गया तैयार। अब हमें अपना बैक वाला पल्ला तैयार करना है। तो बैक वाले पल्ले के लिए हम अपना बैक वाला पल्ला लेंगे दोस्तों, और जो हमने लास्टिक के लिए कपड़ा कटिंग करा था उसको लेंगे। अब दोस्तों देखिए ध्यान से, यहाँ पे हमने जो आसन अपना जोड़ा था इसको हम उल्टी साइड से इसको ऐसे ओपन करेंगे, इसको हम ऐसे रखेंगे मशीन में, और जो कपड़ा कटिंग किया था दोस्तों कपड़े को हमें लेना है, पहले इसे सेट कर लेंगे और इसको हम इस तरीके से रखेंगे मिला के। उल्टी तरफ से दोस्तों हमें रखना है और आधा इंच के मार्जिन से इस पर लगानी है सिलाई। और इस तरीके से दोस्तों सिलाई लगाते हुए हमें आगे की तरफ आना है। और ये वाला जो हिस्सा होगा दोस्तों इसको हमें आगे कर देना है, ठीक है। और सिलाई तक जो है हमें लेके आना है, जो सिलाई है सेंटर की यहाँ तक हमें पहले सिलाई लगाते हुए आना है और सुई को अंदर रहने देना है। ये जो मशीन की सुई है ना इसको अंदर छोड़ देना है ऐसे। अब दोस्तों देखिए काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है, बैक पल्ला उठा होता है उसमें लास्टिक लगाने में कपड़ा हमारा यहाँ जा रहा है लेकिन यहाँ पे नीचे की तरफ आ रहा है। तो हमें करना क्या होगा, इस हाथ का इस्तेमाल करना और इसको ऐसे करके इधर घुमा देना है, इसको ऐसे मिला देना कपड़े से। फिर हम इसको हल्का सा ऐसे पकड़ के घुमाएंगे, फिर हल्की सिलाई लगाएंगे। दोस्तों ये ऑटोमेटिक आपका घूम गया, कोई भी दिक्कत नहीं होती। इस तरीके से आप करेंगे तो बहुत आसानी से आप इसको बना सकते हैं। तो देखिए सिलाई लगाते हुए आएंगे, नीचे ला के यहाँ उतार देंगे। जो भी यहाँ पे हमारा फालतू कपड़ा होगा इसको कटिंग करके हटा दें। अब दोस्तों इधर आपको जो कपड़ा है इसको हमें ऐसे करना है और यहाँ पे लगानी एक पैर की सिलाई, जिससे आपका नीचे वाला जो मार्जिन है वो कपड़ा ही अच्छी तरीके से बैठ जाए। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारी सिलाई उतार देते हैं और यहाँ पे देखिए ये फालतू कपड़ा था इसको इक्वल कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब दोस्तों इसको हम ऐसे लगाएंगे मशीन में और सबसे पहले हमें लेना लास्टिक का रोल। तो लास्टिक का रोल दोस्तों हमारा ये है, हम आपको दिखा देते हैं। लास्टिक का रोल को कटिंग नहीं करना और अब मैं आपको जो समझा रहा हूँ उस चीज़ को अच्छी तरह आप समझ जाएँ, समझें। ये देखिए आगे की बेल्ट का मैंने आपको बता दिया, पीछे लास्टिक चौदह इंच की है। तो लास्टिक चौदह इंच की तो हमें क्या करना होगा, इंची टेप लेना है और इसको इस तरीके से आराम से नापना है। चौदह है तो दोस्तों यहाँ पे हमें पंद्रह इंच के पास ला के इसको ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे मार्क कर देना है इस तरीके से, जिससे हमें पता रहे कि हाँ हमारा यहाँ पे निशान है, हमें यहाँ से कटिंग करना है। लास्टिक को पहले से पहले कटिंग नहीं करना। और हमने यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा लिया, चौदह से पंद्रह लिया है क्योंकि हमारा आधा इंच दबाव में जाएगा। अब लास्टिक को पूरा ओपन कर लें अच्छी तरीके से। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हमें करना क्या होगा, सिंपल दोस्तों आपकी जो लास्टिक है इस सिलाई के बराबर से ऐसे रखी जाएगी और इसको हम पहले कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इस कपड़े को भी ऐसे फोल्ड करेंगे लास्टिक के बराबर रखने के बाद। अब दोस्तों यहाँ पहले ऊपर से लगाएंगे सिलाई, जिससे क्या होगा लास्टिक आपकी हिलेगी नहीं, और इसको ऐसे घुमा लेंगे। घुमाने के बाद इसको हम सिलाई के बराबर ऐसे रखेंगे लास्टिक को, इधर कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे एक बराबर, और उसके बाद इसकी जड़ में दोस्तों हमें सिलाई लगानी है। याद रहे ये सिलाई हमारे लास्टिक पे नहीं लगनी चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप मिलाते हुए कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए दोस्तों पूरी लास्टिक को लगा लें। तो देखिए दोस्तों हमने पूरे में लास्टिक लगा ली। अब लास्टिक का ये वाला हिस्सा जो आएगा इसको हम खींचेंगे, यहाँ पे गैदर्स पड़ने लगेंगी, इसको इस तरीके से खींचेंगे और जब आपका निशान वाला हिस्सा आएगा तो इसको कर लेंगे हम कटिंग और इसको ऐसे छोड़ेंगे। पहले आप अपने लास्टिक को अच्छी तरीके से यहाँ से हटा दें। तो देखिए मैं इसे फोल्ड करके इसको आगे कर देता हूँ। अब ये हिस्सा है इसको हम आराम से खींचेंगे और नीचे वाला जो हिस्सा है इससे बिल्कुल मिला के रखना है। देखिए हमारा ये मिल के आ चुका है। अब यहाँ पे हम लगाएंगे एक सिलाई और अब इसको दोस्तों कटिंग कर लेंगे और हटा देंगे फालतू कपड़े को। यहाँ पर भी धागा कटिंग करके इधर भी फालतू कपड़े को कटिंग करके हटा देंगे। अब दोस्तों जो गैदर्स हैं इसको हम ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे खींचेंगे। दोस्तों देखिए आप बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारी गैदर्स आ चुकी हैं, ठीक है। अब हमें इसको ऐसे रखना है, ये सीधी साइड है, जो हमने अपने फ्रंट वाला हिस्सा पलटा था उसे लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमारा फ्रंट वाला हिस्सा है, इसको हम जो उल्टी साइड है सीधी साइड से सीधी साइड को ऐसे मिलाना है इक्वल, और इसको जो है हम करेंगे आधा इंच के माध्यम से सिलाई। हम इसे पक्का करेंगे पहले, पक्का करने के बाद इसको इस तरीके से मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे। दोस्तों थोड़ी सिलाई लगाने के बाद धागे को आप हैंड टू हैंड कटिंग कर लें। अब ये आपको आराम से रखना है क्योंकि यहाँ पे थोड़ा ओरेब है, सीधे तक तो आप नॉर्मल सिलाई लगाते हुए आ जाओ, लेकिन जब आप ओरेब की साइड आओगे तो याद रखें ओरेब हिस्सा ऊपर नीचे हो जाता है। तो इसको आप बहुत आराम से कपड़े से मिलाते हुए देखिए ये जो आपका नीचे वाला हिस्सा है इसको ऐसे पकड़ना है और पकड़ने के बाद देखिए पहले आप थोड़ा सा इसको ऐसे मिला लें, ये हिस्सा आपका मिल गया। फिर आपको इतने हिस्से को ऐसे पकड़ना है, ये हिस्सा भी मिल गया। फिर ऊपर वाला हिस्सा देखें तो ये भी आपका मिल जाएगा। और उसके बाद आधा इंच के मार्जिन से दोस्तों नीचे तक आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए दोस्तों बिल्कुल भी आपका छोटा बड़ा नहीं होगा। ये ये जो कट है हल्का सा उन्नीस बीस हो गया, वो वही वजह है, अगर आप देखोगे नहीं तो उन्नीस बीस होगा। अब देखिए इस तरीके से छोटा बड़ा बिल्कुल नहीं होगा, कट हमारा मिल चुका है और इसको हम इसी तरीके से सिलाई लगाते हुए यहाँ पे उतार देंगे। तो देखिए दोस्तों एक तरफ का हिस्सा हमारा पूरा अच्छी तरीके से जुड़ चुका है और इसमें आप पॉकेट भी लगा सकते हो, ठीक है, अगर आप चाहो तो इसमें पॉकेट ऐड कर सकते हो। और इसको आप इधर वाले हिस्से को हमें दूसरी तरफ ऐसे मिलाना है, ठीक है। दूसरी तरफ मिलाने के बाद अब दोस्तों यहाँ पे जो सिलाई लगानी है ना बिल्कुल सेम इसी तरीके से जोड़ेगा नीचे तक, जैसे हमने आपको ये वाला जोड़ के दिखाया है। तो चलिए दोस्तों इसे भी हम पक्का करके इसे जोड़ लेते हैं। फिर साइडों में हम जहाँ पे जो ओवरलॉक की ज़रूरत है वहाँ वहाँ ओवरलॉक करके फिर आपको आगे बताते हैं कि आपको आगे कैसे बनाना है।
तो देखिए दोस्तों, हमने यहाँ साइड जोड़ने के बाद ओवरलॉक कर लिए जहाँ जहाँ ज़रूरत थी। उसके बाद अब ये वाले हिस्से को हम ऐसे करेंगे फोल्ड, और ये जो मार्जिन है आपको बैक साइड में फोल्ड करना है, ठीक है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हल्की सी सिलाई लगाएंगे एक पैर की, पक्का करेंगे। सेंटर में लाने के बाद इसको ऐसे घुमा लेंगे। अब ये वाला जो कपड़ा है ना, इसको ऐसे खींचेंगे लास्टिक को, और इस तरीके से सेंटर में एक सिलाई लगानी है। तो जैसे मैं सिलाई लगा रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही सिलाई लगाएं। दोस्तों इस सिलाई से क्या होता है, लास्टिक आपकी मुड़ती नहीं है और गैदर्स भी नहीं हिलती। तो ये सिलाई लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस तरीके से आप पूरी सिलाई लगाएं और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों इसको इस तरह से सिलाई ला के इसे उतार दें और इसको धागे को कर लें कटिंग। अब मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अगर आपकी कमर लूज़ या टाइट हो जाती है तो उसे कैसे ठीक करेंगे। दोस्तों सिंपल है, जो सिलाई मैंने ऊपर लगाई पहले आप इसको खोलेंगे, यहाँ से साइड में से इतनी सिलाई खोलेंगे, ओवरलॉक कटिंग करेंगे और यहाँ से अपनी लास्टिक को हल्का सा बढ़ा लें या कम कर लें। उसके बाद दोबारा से सेम इसी तरीके से स्टिच कर दूँ, आपकी कमर लूज़ और टाइट हो जाएगी। अब दोस्तों हम चलते हैं नीचे की बॉटम की तरफ, ठीक है। बॉटम में हम, हमने देखिए यहाँ पर निशान लगा रखा है, तो ये निशान से हमें बैक साइड में हमें मार्जिन को करना है। अब बैक साइड में करने से पहले हम इसको ऐसे करेंगे, यहाँ हल्का नाखून लगाएंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, कपड़ा अच्छी तरह फिनिशिंग से बैठ जाएगा और थोड़ा ऊपर तक भी लेके आएंगे, क्योंकि हमारा फोल्ड होने के बाद ऊपर तक आएगा। इसको हम इस तरीके से सिलाई लगा लेते हैं। अब इधर मार्जिन को हम आधा इंच ऐसे फोल्ड करेंगे, यहाँ लगाएंगे हम सिलाई दोस्तों। देखिए इस तरीके से आधा इंच की सिलाई लगा के इसको हटा लेंगे। अब ये वाला जो मार्जिन है आपका, ठीक है, कट के पास से इसको हमें ऐसे फोल्ड करना है, बिल्कुल सिलाई से सिलाई मिल के आनी चाहिए। जो हम तिरछा कटिंग करते हैं ना, वो इसीलिए कटिंग करते हैं कि हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से मिल के आई है। अब देखिए ये मिल के आ गया। ये मिल के आने के बाद ये जो कट है हमारा फोल्ड वाला, इस कट को हमें ऐसे रखना है और हल्के हाथ से ऐसे रखना है, सेट करना है। देखिए बिल्कुल भी झोल नहीं है। अब इसको ऐसे पकड़ के दोस्तों हम लगाएंगे सिलाई। थोड़ी सिलाई लगाने के बाद फिर दोबारा से इसको ऐसे सेट करेंगे और फिर इसको ऐसे पकड़ के यहाँ पर भी हम इसी तरीके से सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लगने के बाद अब दोस्तों इसको भी हम ऐसे पकड़ के यहाँ पर भी हम सिलाई लगाएंगे। दोस्तों सिलाई लगाने के इसको हम उतार लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सिलाई उतारने के बाद इसको हम ऐसे करेंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं बिल्कुल फिनिशिंग से हमारा ये फोल्ड हो चुका है नीचे की बॉटम। इसको हम फालतू कपड़े को कटिंग करेंगे। इधर से भी हमें फालतू कपड़े को करना है कटिंग। कटिंग करने के बाद अब देखिए दोस्तों इस बॉटम को हमें ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करने का बिल्कुल दोस्तों इक्वल इसको ऐसे मिला लेना है। मिलाने के बाद आधा इंच के मार्जिन से दोस्तों इस पर लगानी है हमें सिलाई, पक्का करना है और इसको एक बराबर से करते हुए दोस्तों सिलाई लगाएंगे हम। धागे को कर लेना कटिंग। और अब दोस्तों बिल्कुल देखिए इक्वल आपको ये जो कपड़ा है इसको एक बराबर ऐसे रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगानी है।
और फिर दोबारा दोस्तों आपको इसी तरीके से सिलाई लगानी होगी कपड़ा मिला के। बस यही प्रोसेस है, आपको ऐसे करते हुए आना है। और जब पास में आओगे आप तो आसन के आसन हिस्से को दोनों को मिला लें और सिलाई लगाते हुए आओगे। और बिल्कुल पास आने के बाद इधर वाले मार्जिन को ऐसे करना है, नीचे वाले को दूसरी तरफ घुमाना है और यहाँ सिलाई लगाएंगे और तकरीबन एक इंच तक आगे तक लाने के बाद दोस्तों इसको यहाँ पे उतार लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक तरफ का हमारा पूरा अच्छी तरीके से फिनिशिंग से ये फोल्ड हो चुका है। दूसरी तरफ वाली बॉटम को भी इसी तरीके से दोस्तों सेम आप फोल्ड करके इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए दोस्तों दूसरी तरफ के भी हमने बॉटम को फोल्ड कर लिया और सेम सिलाई लगा ली। अब इसको हम ऐसे पकड़ के ना दोस्तों नापेंगे कि कहीं छोटी बड़ी तो नहीं है, सिलाई देखिए तो बिल्कुल इक्वल आ रही है। अब दोस्तों हमें सिंपल यहाँ पे क्या करना होगा, इसको हम यहाँ पे हल्का पक्का करेंगे और इस सिलाई को उसी सिलाई पे मारते हुए दोस्तों पूरी सिलाई यहाँ पर ला के उतार लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम ओवरलॉक करके आपको प्रेस करने का तरीका सिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों ओवरलॉक करके हमने इसको सीधा कर लिया और देखिए पूरी जो है पैंट बन चुकी है। अब मैं आपको इसमें प्रेस करने का एक, एक साइड का प्रेस करने का तरीका जो बताऊंगा, सेम आपको दूसरी तरफ भी इसी तरीके से करना है। तो देखिए हमारी ये प्लेट वाला निशान है, ये क्रीज का निशान होता है। हमें इसको ऐसे करना है और ये मार्जिन बैक साइड में जाएगा। इसको सिलाई को ऐसे मिलाना है और ऊपर वाली जो सिलाई होगी इसको ऐसे पकड़ लेना है और हम ऐसे रखेंगे इसे। ऐसे रखने के बाद इसको साइड में से देखिए आराम से इसको ऐसे रखें और अंदर की सिलाई जो होगा ना मार्जिन, इसको भी बैक साइड में करना है और आराम से आप इसको इस तरीके से कर लेंगे सेट। देखिए और अब इसको सेट करने के बाद जब लगे कि हाँ आपका ये बिल्कुल सेट हो गया दोस्तों, प्रेस लेनी अपनी, इसको प्रेस लगानी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्रीज बनाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे क्रीज बनेगी और फिर साइड का जो मार्जिन है इसको इस तरीके से करते हुए बैक साइड में लेके आएंगे और प्रेस लगने के बाद आप देखेंगे कितनी अच्छी तरीके से बैठ जाएगी ये। तो देखिए दोस्तों हम इसे प्रेस करेंगे और इस तरीके से लेके आएंगे हम। अब थोड़ा सा और खींच लेंगे, थोड़ी और अच्छी दोस्तों इसमें प्रेस लग पाएगी। इसको हम ऐसे सेट करके थोड़ा कपड़ा इधर करेंगे और दोस्तों यहाँ पे हम प्रेस कर लेंगे। तो देखिए वन साइड तो हमारी प्रेस इस तरीके से हो चुकी, ठीक है। और ladies pant में इतनी प्रेस बहुत होती है। जेंट्स जो पैंट होती है दोस्तों उसकी तो उसमें तो बहुत एक एक चीज़ को देखना पड़ता है सिलाई से सिलाई मिला के, लेकिन ladies pant में आप इस तरीके से कर लें, ये बहुत है। और यहाँ पर इस हिस्से को भी हम खींच सकते हैं हल्का सा। तो देखिए प्रेस लग गई। अब इसको हम ऐसे पकड़ के दोस्तों ऐसे घुमा देंगे। घुमाने के बाद अब हमें यहाँ पे देखिए हल्का सा यह कपड़ा जो देख रहे हैं ना आपको ये वाला, इसको भी हमें पहले प्रेस करना है क्रीज को।
उसके बाद ये कपड़े को ऐसे फोल्ड कर, ये जो आपका थोड़ा झोल खा रहा है इसको हम ऐसे करके दोस्तों प्रेस लगाएंगे ना, देखिए तो ये हमारा यहाँ पे झोल ख़त्म हो जाएगा बिल्कुल। ये देखिए यहाँ पे सारा झोल हमारा ख़त्म हो जाएगा। और ये वाला जो हिस्सा है दोस्तों इसको हम ऐसे करके दोस्तों प्रेस लगा देंगे, तो जो भी झोल वगैरह था पैंट में दूसरी तरफ में वो बिल्कुल सेट हो जाएगा। तो ये हमारी देखिए प्रेस अच्छी तरीके से यहाँ पे लग चुकी है। अब एक बार और इसको घुमाना है और जो इधर हमने कपड़ा करा था तो इधर क्रीज जो हमारी ख़राब हो जाती है इसको हमें यहाँ पे प्रेस कर लेना है। तो दोस्तों प्रेस करने के बाद आप देखेंगे एक साइड हमारा इस तरीके से प्रेस हो चुका है फिनिशिंग के साथ, दूसरी तरफ भी हमें इसी तरीके से प्रेस कर लेनी है। फिर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है हमारी पैंट जो है प्रेस हो चुकी है और जब ये कोई भी पहनेगा तो इस सेंटर में दोस्तों इस तरीके की क्रीज आएगी जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। और इसमें देखिए जिप भी नहीं है, फिर भी आपकी वही लुक आएगी क्योंकि बिना जिप के भी कई लोग पसंद करते हैं, इसलिए आपको ये चीज़ मैंने सिखाई है। फिर भी दोस्तों अगर आप हमारी क्लासेस लेना चाहते हो तो जो आपको मैंने वीडियो से पहले बताया था उस नंबर पर टेलीग्राम करके आप मैसेज करके सारी डिटेल ले लें। और दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.